इस्तिर की पुस्तक अध्याय दस, मुर्दकई का महात्म्य और राजा क्षेश ने देश और समुदर के टापू दोनों पर कर लगाया, और उसके महात्मय और पराकरम के कामों और मुर्दकई की उस बढ़ाई का पूरा ब्योरा जो राजा ने उसकी की थी, क्या वह मादे और फारस के राजाओं के इतिहास की पुस्तक में नहीं लिखा है। निदान यहुदी मौर्दके क्षेश राजा की के नीचे था, और यहुदियों की दुष्टी में बढ़ा था, और उसके सब भाई उससे प्रसनत थे, वह अपने लोगों की भलाई की खोज में रह करता था, और अपने सब लोगों से शान्ती की बाते कहा करता था।